Hello students, welcome to Abhipedia powered by Abhimanyu IAS. Students, आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं the current GK of eighth of November 2022, fourteenth of November 2020, the second week of November 2020 का Current Affairs आज की क्लास के अंदर हम डिस्कस करेंगे। तो बढ़ते हैं हमारी क्लास की तरफ, स्टार्ट करते हैं आज की हमारी क्लास को। The current GK of second week of November 2020, let's begin. सबसे पहले तेजपुर लीची, तेजपुर लीची असम के अंदर एक जगह है तेजपुर, वहां पे पाई जाती है एक लीची। तो असम तेजपुर में पाई जाने वाली इस लीची को मिला GI tag, GI tag that is geographical indication tag, geographical indication tag. देखिए वो प्रोडक्ट्स, वो प्रोडक्ट्स जिनकी कुछ अपनी जियोग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन होती है, उन प्रोडक्ट्स को यहाँ पे जीआई टैग के लिए अप्लाई किया जाता है और जीआई टैग मिल जाता है, उनके लिए जीआई टैग मिल जाता है। तो ये जीआई के लिए बेसिकली हमारा जो कॉमर्स एंड इंडस्ट्री मिनिस्ट्री है वो काफी अच्छे लेवल पे काम करता है, क्योंकि जिन प्रोडक्ट्स को जीआई टैग मिलता है उनकी इंपॉर्टेंस काफी बढ़ जाती है। एक्सपोर्ट की बात भी कर सकते हैं, एक्सपोर्ट भी काफी बढ़ जाता है। तो अभी तेजपुर में पाई जाने वाली इस लीची को मिल गया है जीआई टैग। तो ये आपको ध्यान में रखना है, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि जीआई टैग को लेके पेपर में क्वेश्चन आ जाता है, जीआई टैग को लेके पेपर में क्वेश्चन आ जाता है। हमारा जो कॉमर्स एंड इंडस्ट्री मिनिस्ट्री है, ministry of commerce and industry, इसने जीआई टैग्स के लिए, जियोग्राफिकल इंडिकेशन के लिए एक टैगलाइन भी लॉन्च कर रखा है, एक टैगलाइन एंड लोगो लॉन्च किया हुआ है ऑलरेडी। इसका जो टैगलाइन है वो क्या है, that is invaluable treasures of incredible India, invaluable treasures of incredible India. Hindi में बोले तो अतुल्य भारत की अमूल्य निधि, अतुल्य भारत की अमूल्य निधि। तो असम की तेजपुर लीची, तेजपुर लीची, इस लीची को क्या मिला, जीआई टैग। लीची से एक बात याद करें, एक और लीची है, एक और लीची है जिसको कुछ टाइम पहले एक जीआई टैग मिला हुआ है, दैट इज शाही लीची। वो लीची कौन सी है, शाही लीची। तो कंफ्यूज मत होइएगा, शाही लीची जो पाई जाती है यह है बिहार के अंदर, शाही लीची है बिहार के अंदर। सो डोंट बी कंफ्यूज्ड, यहां पे कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए किसी तरह का। ये तेजपुर की लीची है और जो शाही लीची पाई जाती है वो बिहार के अंदर पाई जाती है लीची। ये आप देख सकते हो, एक लीची फ्रूट होता है ये। तो इसको अब मिला है जीआई टैग, जीआई टैग। तो आई होप क्लियर हो गया होगा। आगे बढ़ते हैं, next Hornbill festival, Hornbill festival. देखिए हर साल, हर साल 1 दिसंबर से लेके 10 दिसंबर तक नागालैंड के अंदर एक फेस्टिवल ऑर्गेनाइज किया जाता है जिसको बोलते हैं हॉर्नबिल फेस्टिवल।
नागालैंड के अंदर जो नागा पीपल्स हैं, नागा ट्राइब्स हैं, तो लगभग 16 ट्राइब्स मिलके इस फेस्टिवल को ऑर्गेनाइज करते हैं, that is Hornbill festival. But इस बार कोविड नाइनटीन, तो कोविड नाइनटीन ने तो बड़े-बड़े जो हमारे फेस्टिवल्स हैं उनकी बैंड बजा दी, ठीक है, हम ऑर्गेनाइज नहीं कर पाए काफी सारे फेस्टिवल्स को कोविड नाइनटीन के चलते हुए, क्योंकि डिफेंस हमारे बीच में होना, डिस्टेंस हमारे बीच में रहना चाहिए, ठीक है, कोविड नाइनटीन बहुत अच्छे लेवल पे फैला, तो उस चीज के कारण इस बार नागालैंड की सरकार ने डिसाइड किया कि ये जो हॉर्नबिल फेस्टिवल है इस बार इसको वर्चुअली ऑर्गेनाइज किया जाएगा, इस बार इसको वर्चुअली ऑर्गेनाइज किया जाएगा टीवी पे, मतलब लोगों को दिखाया जाएगा इस फेस्टिवल को वर्चुअली ऑर्गेनाइज करके। तो बेसिकली कब ऑर्गेनाइज किया जाता है ये? 1 दिसंबर से लेकर 10 दिसंबर तक साल ऑर्गेनाइज किया जाता है। 16 ट्राइब्स, 16 ट्राइब्स ऑफ नागालैंड इस फेस्टिवल को ऑर्गेनाइज करते हैं and that is the festival of Nagaland. Basic question paper में यही आता है कि हॉर्नबिल फेस्टिवल किस स्टेट का फेस्टिवल है। और दूसरी चीज आपको ध्यान में रखनी है कितनी ट्राइब्स, ठीक है, कितनी ट्राइब्स यहाँ पे इस फेस्टिवल को ऑर्गेनाइज करती है। तो नागा पीपल्स का फेस्टिवल है ये, that is Hornbill festival, Hornbill festival Nagaland, Nagaland, Nagaland की राजधानी कोहिमा, कोहिमा। नेक्स्ट बात करते हैं भारत का पहला सैंडलवुड म्यूजियम, भारत का पहला सैंडलवुड म्यूजियम ये बनने जा रहा है मैसूरू कर्नाटका के अंदर, ये बनने जा रहा है मैसूरू कर्नाटका के अंदर। बेसिकली ये बनके तैयार हो चुका है, इसका इनॉग्रेशन होना बाकी है, इसका इनॉग्रेशन होना बाकी है, अदरवाइज ये बनके तैयार हो चुका है। मैसूरू कर्नाटका के अंदर भारत का पहला सैंडलवुड म्यूजियम, सैंडलवुड म्यूजियम। देखिए संदल, सैंडल की लकड़ी जिसको हम बोलते हैं, तो इसको अलग-अलग तरह से वहां पे दिखाया जाएगा, ठीक है, अलग-अलग तरह से इसको वहां पे शोकेस किया जाएगा। तो यहाँ पे इंडियन कल्चर्स में इसकी काफी अहमियत है, काफी जगह पर हम इसको यूज करते हैं। तो भारत का पहला सैंडलवुड म्यूजियम ये कहाँ बनाया जा रहा है? मैसूरू कर्नाटका के अंदर, मैसूरू कर्नाटका के अंदर। नेक्स्ट, भारतीय नेवी का, इंडियन नेवी का पांचवा स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन। देखिए भारत सरकार ने, इंडियन नेवी ने यहाँ पे 6 स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन बनाने का एक प्रोजेक्ट साइन किया था, प्रोजेक्ट 75 बोलते हैं इसको। तो यहाँ पे 4 ऑलरेडी पहले से लॉन्च किया जा चुके हैं, जिसमें आईएनएस कलावरी सबसे पहला था, ठीक है, आईएनएस कलावरी सबसे पहला था। ये 2015 में बेसिकली इसको बनाया गया था, 2015 में आईएनएस कलावरी। उसके बाद कंधेरी, करंज एंड वेला, ये 3 और थे, 4 ऑलरेडी यहाँ पे बनाए जा चुके थे। तो अभी पांचवा, पांचवा स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन जिसका नाम है वागीर, इसको लॉन्च कर दिया गया, इसको लॉन्च कर दिया गया। एक रह जाएगा इसके बाद, सिर्फ एक बचता है। और इसको डिजाइन किसने किया है? इसको डिजाइन किया है French naval defence and energy company DCNS, DCNS इसने बेसिकली इसको डिजाइन किया था, बट ये जो प्रोजेक्ट था that is under the Make in India initiative. ये 2015 में मेक इन इंडिया इनिशिएटिव के तहत पहला आईएनएस कलवरी लॉन्च किया गया था। तो ये that is built in India. ये जो सबमरीन्स है इसको इंडिया में ही बनाया गया, इसको इंडिया में ही बनाया गया, भारत की पब्लिक सेक्टर कंपनीज ने इसको बनाया है। दैट इज अभी कौन सा, वाजीर। नेक्स्ट, भारत ने सक्सेसफुली टेस्ट फायर कर लिया है quick reaction surface to air missile, quick reaction surface to air missile, इसको भारत ने सक्सेसफुली टेस्ट फायर कर लिया है। कहां से? ओडिशा कोस्ट से, ओडिशा कोस्ट से हमने इसको सक्सेसफुली टेस्ट फायर कर लिया है। नेक्स्ट, गवर्नमेंट ने क्या किया, गवर्नमेंट ने एक कमेटी बनाई है, गवर्नमेंट ने एक, सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक कमेटी बनाई है दिल्ली, दिल्ली एनसीआर रीजन में, नॉर्थन कंट्री रीजन में और उसके आसपास के इलाकों में जहां पॉल्यूशन की समस्या बहुत अच्छे लेवल पर बढ़ रही है, वहां पे एयर क्वालिटी मैनेजमेंट को देखने के लिए कि किस तरह से वहां पे व्यवस्थाएं की जा सकती है, किस तरह से उसको सॉर्ट आउट किया जा सकता है, सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक कमेटी बनाई है, एक कमीशन बिठाया, एक कमीशन बिठाया। हालांकि उससे पहले भी काफी सारी कमेटीज बनाई गई थी, बट उन सभी कमेटीज के ऊपर एक और कमेटी बना दी गई है, उन सभी कमेटीज को रिप्लेस करके एक और कमेटी बना दी गई है, that is M M Kutte committee, M M Kutte committee. ये एम एम कुटे इस कमेटी के चेयरमैन है, इसलिए मैं यहाँ पे इसको एम एम कुटे कमेटी बोल रहा हूँ। ये जो एम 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 कुटे हैं, ये हमारा जो पेट्रोलियम एंड नेचुरल गैस मंत्रालय है उसके फॉर्मर सेक्रेटरी रह चुके हैं, उसके फॉर्मर सेक्रेटरी रह चुके हैं। तो एम एम कुटे इस कमेटी के चेयरपर्सन है, ये इस कमेटी के चेयरपर्सन है। ये एयर क्वालिटी मैनेजमेंट को लेके काम करेगी दिल्ली एनसीआर और उसके आसपास के इलाकों में। तो कमेटी, कमेटी का चेयरपर्सन आपको ध्यान में होना चाहिए, क्योंकि चेयरपर्सन को लेके अक्सर जब भी कोई कमेटी बनती है, जब भी कोई कमेटी बनती है, वो कमेटी किस पर्पस के लिए बनाई गई है, ठीक है, और उसने क्या रिजल्ट्स दिए हैं, और या फिर उस कमेटी के अध्यक्ष कौन है, इसको लेके एग्जाम में क्वेश्चन आ जाता है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट हमारे पास है Lonar lake. Lonar lake, Lonar lake बच्चों महाराष्ट्र के अंदर है। महाराष्ट्र के अंदर एक बहुत ही फेमस लेक है ये लोनार लेक। इसको रामसर साइट के अंदर सेलेक्ट कर लिया गया, रामसर साइट। अब देखिए ये रामसर साइट्स क्या होती है, रामसर साइट्स क्या होती है। रामसर बेसिकली ईरान के अंदर एक जगह है, ईरान के अंदर एक जगह है रामसर। तो यहाँ पे एक, अ, वेटलैंड साइट्स का कन्वेंशन साइन किया गया था, वेटलैंड, वेटलैंड साइंस, अ, साइट्स का यहाँ पे कन्वेंशन साइन किया गया था, इसीलिए इसको बोल देते हैं Ramsar sites. Basically in Ramsar sites को डिक्लेयर्ड कौन करता है कि कौन सी साइट रामसर साइट है, तो that is declared by UNESCO. ये काम करता है UNESCO, United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation, ये इसके अंदर ये काम करता है। तो यहाँ पे सिर्फ लोनार लेक ही नहीं, यहाँ पे एक और हमारे पास, अ, लेक है, दैट इज सुर सरोवर, जिसको बोलते हैं सुर सरोवर। इसका एक दूसरा नाम भी है कीथम लेक, कीथम लेक। ये कहाँ पे है? आगरा के अंदर। ये कहाँ पे है? आगरा के अंदर। तो इन दोनों को ही, इन दोनों को ही यहाँ पे डिक्लेयर्ड कर दिया गया है क्या, दैट इज रामसर साइट, इन दोनों को ही एड ऑन कर लिया गया रामसर साइट के अंदर। रामसर साइट के अंदर इन दोनों को इंक्लूड करके भारत में अब टोटल रामसर साइट हो चुकी है 41। भारत में अब टोटल रामसर साइट्स है 41। इंडिया के अंदर टोटल 41 रामसर साइट्स है, ठीक है। तो ये रामसर साइट जो होती है ये यूनेस्को यहाँ पे इसको डिक्लेयर करता है एक वेटलैंड साइट, मैंने बताया अभी आपको रामसर कन्वेंशन के अंदर, ठीक है। और रामसर ईरान का एक शहर है, it is a city of Iran, that जहाँ पे इस ट्रीटी को साइन किया गया था, इसलिए इसको बोलते हैं रामसर साइट्स। एंड इसको डिक्लेयर कौन करता है? यूनेस्को। यूनेस्को यहाँ पे डिक्लेयर करता है। और भारत के अंदर कितनी वेटलैंड साइट्स है, यानी कि रामसर साइट्स है? वेटलैंड साइट्स तो बहुत है, एक ऐसी वेटलैंड साइट जिसको रामसर साइट डिक्लेयर किया गया हो, दैट इज 41। और दुनिया में, दुनिया भर में लगभग 2400 के आसपास यहाँ पे रामसर साइट्स हैं दुनिया भर में। और सबसे ज्यादा किस देश में? सबसे ज्यादा किस देश में? दैट इज यूके, वो है यूके में, लगभग 175 के अप्रॉक्स। दुनिया में सबसे ज्यादा है यूके के अंदर। और भारत में कितनी है? 41, 41। इन दोनों को इंक्लूड करके बोल रहा हूँ। नेक्स्ट बात करते हैं पक्के टाइगर रिजर्व। ये अरुणाचल प्रदेश के अंदर एक बहुत ही फेमस टाइगर रिजर्व है। तो इसने बेसिकली इसको, इस टाइगर रिजर्व के अंदर लगभग 56 टू 57 गार्ड जो इसने डिक्लेयर, गार्ड्स अपॉइंट किए हुए हैं, इनको इसने नाम दिया हुआ ग्रीन सोल्जर्स, इसको नाम दिया हुआ ग्रीन सोल्जर्स। अब कोविड नाइनटीन का प्रकोप पूरे देश में चल रहा है, तो इस टाइगर रिजर्व ने क्या किया है, अपने जो ग्रीन सोल्जर्स हैं, जो फ्रंट वर्कर्स हैं, जो काम कर रहे हैं यहाँ पर सोल्जर्स, उनके लिए एक इंश्योरेंस पॉलिसी लॉन्च करी है, that is against the COVID nineteen, कि अगर इन ग्रीन सोल्जर्स में से किसी को कोविड नाइनटीन होता है तो उसका खर्चा जो है वो यहाँ पे टाइगर रिजर्व ने इंश्योरेंस पॉलिसी के तहत अपॉइंट किया है। अब इंश्योरेंस के तहत जो अमाउंट होगा, दैट इज मतलब इंश्योरेंस पॉलिसी का amount, premium I can say, तो वो पे करेगा wild life trust of India, wild life trust of India यहाँ पे पे करेगा, ठीक है। Wild life trust of India ये यहाँ पे पे करने वाला है एक एनजीओ की सहायता से, that is foundation surge, foundation surge, इसकी सहायता से ये पे करने वाला है, ठीक है। और हर एक वर्कर को यहाँ पे एक लाख रुपए तक का मिलेगा, एक लाख रुपए तक का इंश्योरेंस यहाँ पे मिलेगा कोविड नाइनटीन के अगेंस्ट। और बेसिकली ऐसे एम्प्लॉयज, ऐसे सोल्जर्स जो रिटायर होने वाले हैं, जिनका रिटायरमेंट नजदीक आ गया है, उनको यहाँ पे पचास हजार रुपए तक का इंश्योरेंस, इंश्योरेंस पॉलिसी मिलेगा, थाउजेंड रुपीज तक का। तो that is Pakke tiger reserve. Question एक सिंपल सा था, ये भी आता है कि ये टाइगर रिजर्व है कहाँ पे, ठीक है। एक ये भी चीज आपको यहाँ पे ध्यान रखनी होती है, क्योंकि ये स्टैटिक जीके का क्वेश्चन यहाँ पे निकल के आ जाता है कि where is this tiger reserve, that is in Arunachal Pradesh, क्योंकि भारत में बहुत सारे ऐसे, अ, wild life sanctuaries, national park, tiger reserves हैं, तो इसलिए याद रखना थोड़ा मुश्किल भी होता है। तो इसलिए आपको ये जो ऐसे होते हैं जो न्यूज़ में आते हैं ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, तो ये आपको ध्यान में रखना है। Pakke tiger reserve that is in Arunachal Pradesh, Arunachal Pradesh. Next, गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट ने हमारा जो मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग था, हमारा जो मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग था उसका नाम बदल दिया, उसका नाम बदल दिया। अब वो कहलाता है या कहलाएगा ministry of ports shipping and waterways, ministry of ports shipping and waterways. अब मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग नहीं कहलाएगा, अब कहलाएगा ministry of ports shipping and waterways. And basically इसके इंडिपेंडेंट चार्ज के अंदर हमारे पास मंत्री हैं मनसुख मांडविया। मनसुख मांडविया, ये है मनसुख मांडविया जी, ये हमारे minister of state for independent charge for ports shipping and waterways, I can say. तो अब मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग नहीं, अब कहलाएगा ports shipping and waterways, ports shipping and waterways. Next, IIT Guwahati. देखिए इंडियन गवर्नमेंट ने ऑस्ट्रेलिया के साथ एक वाटर सेंटर बनाने का एग्रीमेंट साइन किया हुआ था। तो अभी जो वाटर सेंटर है इसको बनाया जा रहा है, कौन बना रहा है यहाँ पे? University of Western Sydney, University of Western Sydney that is Australia की तरफ से रिप्रेजेंट कर रहा है और भारत की तरफ से रिप्रेजेंट कर रहा है आईआईटी गुवाहाटी। गुवाहाटी कहाँ पे? असम के अंदर। तो आईआईटी गुवाहाटी और यूनिवर्सिटी ऑफ वेस्टर्न सिडनी मिलके यहाँ पे ये वाटर सेंटर बना रहे हैं, ये वाटर सेंटर बना रहे हैं। क्लियर, ये वाटर सेंटर बनाया जा रहा है, ठीक है। और इस वाटर सेंटर को बनाने के लिए इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के साथ साथ 21 और मेंबर्स भी जुड़े हुए हैं जो इसको बनाने के लिए हेल्प कर रहे हैं। तो 5 साल का ये मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया हुआ है, ठीक है, इंडिया ने ऑस्ट्रेलिया के साथ पहले से वाटर सेंटर बनाने का, वाटर सेंटर बनाने का। भारत ने किसके साथ? ऑस्ट्रेलिया और इंडिया के साथ, ऑस्ट्रेलिया के साथ और कुछ अदर पार्टीज के साथ भी मिलके। IIT Guwahati, IIT Guwahati. Next, Bharat ने मालदीव्स के साथ 4 एग्रीमेंट साइन किए। भारत ने मालदीव्स के साथ 4 एग्रीमेंट साइन किए। अब ये 4 एग्रीमेंट को जानते हैं। सबसे पहले तो है एक सोयल प्लांट यहाँ पे बनाया जाएगा, ठीक है, सोयल, ये काट दीजिए, सोयल प्लांट यहाँ पे बनाया जाएगा, सोयल प्लांट टेस्टिंग लेबोरेटरीज यहाँ पे बनाई जाएगी के लिए 1.71 million Maldivian rupees, rupees that is a currency of Maldives. तो ये भारत ने यहाँ पे दी, भारत यहाँ पे ये पैसा दे रहा है। उसके बाद ड्रग डिटॉक्स फैसिलिटी यहाँ पे बनाई जाएगी, जिसको बनाने के लिए भारत यहाँ पे 7.7 मिलियन मालदीवियन, मालदीवियन रुपयास ये दे रहा है, ठीक है, यानी कि भारत को, भारत जो है मालदीव्स को पैसा दे रहा है। उसके बाद स्पोर्ट्स की फील्ड में और यूथ अफेयर्स की फील्ड्स में काफी सारे कॉपरेशन साइन किए गए हैं। अब मेन पॉइंट आती है एक डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स पहले से साइन किया हुआ है इंडिया ने मालदीव्स के साथ, अब उसके लिए पैसा, ठीक है, that is greater male connectivity project. Greater male connectivity project को बनाने के लिए भारत ने पहले से ही मालदीव्स के साथ एग्रीमेंट साइन किया हुआ है कि भारत मालदीव्स को 500 मिलियन डॉलर देगा, 500 मिलियन डॉलर्स। पहले रुपयास की बात हो रही थी, अब डॉलर की बात हो रही है।
तो 500 मिलियन डॉलर्स भारत यहाँ पे देगा मालदीव्स को, ये पहले से साइंड है, और जिसके अंदर 400 मिलियन डॉलर पहले से ही एग्जिम बैंक साइन कर चुका है, that is export import bank of India, ये पहले से ही साइन कर चुका है 400 मिलियन डॉलर। अब बाकी का बचता था 100 मिलियन डॉलर, क्योंकि 500 मिलियन डॉलर साइन किया था। अब ये 100 मिलियन डॉलर का जो, आ, जो ग्रांट था बचा हुआ, ये भारत ने दे दिया है मालदीव्स को। अब भारत ने ये साइन कर दिया है। क्लियर? तो ये चार एग्रीमेंट यहाँ पे भारत दे रहा है मालदीव्स के साथ, चार एग्रीमेंट, चार एग्रीमेंट साइन किए। नेक्स्ट, यूएस के जो प्रेसिडेंट है, यूएस के नए president that is Joe Biden, Joe Biden, तो इन्होंने एक 12 मेंबर की कमेटी बनाई है कोविड नाइनटीन से रिलेटेड। देखिए कोविड नाइनटीन के करते हुए चलते हुए जो मेडिकल प्रॉब्लम्स आई वो तो आई आई, उसके चलते हुए जो फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स आई है, उन दोनों चीज़ों को हैंडल करने के लिए कि किस तरह से यूएसए अब आगे बढ़ सकता है, क्या क्या उसके सिग्निफिकेंस, ठीक है, क्या क्या उस, अ, उसके कारण आगे बढ़ने के लिए क्या क्या वे होने चाहिए, उसके लिए यहाँ पे एक टास्क फोर्स तैयार की है, दैट इज जो बाइडन जी ने, जो बाइडन जी ने। अब इस टास्क फोर्स में तीन चेयरमैन रहने वाले हैं, तीन पर्सन चेयर करेंगे इस टास्क फोर्स को। अब यूएस ने कमेटी बनाई, हमें क्या लेना देना, नहीं, हमें इसलिए लेना देना है क्योंकि यहाँ पे एक पर्सन इंडियन अमेरिकन है, एक पर्सन यहाँ पे इंडियन अमेरिकन है, the famous surgeon that is Vivek Murthy, Vivek Murthy, Vivek Murthy. तो ये एक इंडियन अमेरिकन है जिसके फैमिली पहले भारत में रहती थी कर्नाटका के अंदर, और भारत बाद में इनका जन्म अमेरिका में ही हुआ। और यहाँ पे अमेरिका के former food and drug administration commissioner Kessler और मार्सेला नोनेस स्मिथ, जो कि येल यूनिवर्सिटी में एक प्रोफेसर है। तो ये तीन मेंबर्स यहाँ पे, तीन चेयरपर्सन यहाँ पे डिक्लेयर किए गए हैं बारह मेंबर्स की इस कमेटी के अंदर, बारह मेंबर की इस कमेटी के अंदर, जो किसने बनाई है, यूएस ने बनाई है। यूएस के नए प्रेसिडेंट जो बाइडन जी ने इस कमेटी को बनाया है। नेक्स्ट, भारत ने वन मिलियन डॉलर का जो कोविड नाइनटीन ग्रांट है, रिस्पॉन्स फंड है, वो दिया है एशियान कंट्रीज को, एशियान को। देखिए एशियान, सबसे पहले तो एशियान को समझते हैं, एशियान क्या है। Association of South East Asian Nation, association of South East Asian Nation. Asia के अंदर साउथ ईस्ट में जो नेशंस है, यानी कि भारत के बिल्कुल साउथ ईस्ट में जो कंट्रीज हैं, उन दस कंट्रीज का बनाया हुआ एक ग्रुप है एशियान, एशियान। अब इस एशियान में भारत ने दिया है US dollar one million dollar, one million dollar दिया है कोविड नाइनटीन से लड़ने के, अ, निपटने के लिए। Seventeenth ASEAN India summit virtually organise की गई थी, उसके चलते हुए मोदी जी ने ये पैसा दिया, मोदी जी ने ये पैसा दिया। देखिए एसियान के बारे में थोड़ा सा और जानते हैं। एसियान की अगर मैं बात करूं, एसियान बना था 1967 में, 1967 में। इसका हेडक्वार्टर जो है वो है जकार्ता में, वो है जकार्ता में। जकार्ता का है इंडोनेशिया के अंदर, इंडोनेशिया में, इंडोनेशिया में। मेंबर कंट्रीज की अगर मैं बात करूं तो भारत के नीचे साउथ ईस्ट में जो कंट्रीज हैं, ठीक है, वो सब इसके मेंबर कंट्रीज हैं, 10 मेंबर कंट्रीज हैं, that is Myanmar, Thailand, Cambodia, Singapore, Indonesia, Malaysia, Vietnam, Laos, Philippines and Brunei. ठीक है, रिपीट कर रहा हूं, Myanmar, Thailand, Cambodia, Singapore, Indonesia, Malaysia, Vietnam, Laos and Philippines and Brunei. These are the 10 member countries of ASEAN. ये एसियान के 10 मेंबर कंट्रीज हैं। एसियान बना था 1967 में और एसियान का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? जकार्ता में, जकार्ता के अंदर। अब भारत ने पैसा क्यों दिया भाई? भारत तो इसका मेंबर ही नहीं है। हम देख रहे हैं 10 मेंबर कंट्रीज है, India is not a member of ASEAN. This much, so much पैसा, सो मच फंड इंडिया कंट्रीब्यूट कर रहा है। और इंडिया एसियान समिट क्यों? इंडिया तो मेंबर ही नहीं है। देखिए, हमारे एक पूर्व प्रधानमंत्री थे, अगर आपको याद हो, नरसिम्हा राव जी, पीवी नरसिम्हा राव जी। तो नरसिम्हा राव जी ने अपनी सरकार के टाइम पे क्या किया, नरसिम्हा राव जी ने सोचा कि भारत की जो फ्रेंडशिप है वो ऐसी कंट्रीज के साथ है जो भारत से काफी दूर बसे हुए हैं। What about our neighbour countries? Neighbour countries के साथ तो हमारे अच्छे रिलेशन नहीं है। तो क्या किया नरसिम्हा राव जी ने, एक पॉलिसी चलाई, look east policy, look east policy, कि भारत को अपने ईस्टर्न कंट्री की तरफ भी ध्यान देना चाहिए, लुक ईस्ट पॉलिसी। उसके बाद नरसिम्हा राव के बाद वाजपेयी साहब आए, वाजपेयी साहब ने भी इसको फॉलो किया, लुक ईस्ट पॉलिसी को। उसके बाद मनमोहन सिंह की सरकार आई तो इतना इसको ध्यान नहीं दिया गया। जब 2014 में आती है मोदी सरकार, तो मोदी सरकार ने उसी पुरानी पॉलिसी को उठाया, लुक ईस्ट पॉलिसी को, और इन्होंने क्या किया 2014 में इस लुक ईस्ट पॉलिसी को बदल के बना दिया act east policy, act east policy. अब लुक ईस्ट पॉलिसी क्या था कि अपनी ईस्टर्न कंट्रीज की तरफ भी ध्यान देना चाहिए, भारत को अपने पड़ोसी राज्यों की तरफ भी ध्यान देना चाहिए, पड़ोसी कंट्रीज की तरफ। मोदी सरकार ने इसको बना दिया कि एक्ट ईस्ट पॉलिसी, इनके साथ सिर्फ रिलेशन मत रखो, इनके साथ व्यापार करो, बिजनेस करो। तो मोदी सरकार ने इसको बनाया एक्ट ईस्ट पॉलिसी। इसी एक्ट ईस्ट पॉलिसी के तहत ये जो एशियन कंट्रीज हैं ये भारत के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। इंडिया एशियन का मेंबर नहीं है, बट इंडिया एशियन के मोस्टली हर समिट में पार्टिसिपेट करता है और इंडिया के साथ एशियन कंट्रीज मिलकर भी एक समिट ऑर्गेनाइज करते हैं, that is India ASEAN summit, India ASEAN summit या फिर एशियन इंडिया समिट। तो अभी सेवनटीन्थ एशियन इंडिया समिट ऑर्गेनाइज की गई थी, that is under the chairmanship of Vietnam. ये चीज ध्यान में रखना है कि इसका चेयरमैनशिप अभी किसके पास है? वियतनाम के पास है, वियतनाम के पास। वियतनाम के जो प्रधानमंत्री हैं जिनका नाम है न्यूगेन शुएन फ्यूक, तो इन्होंने बेसिकली चेयर किया, मोदी जी ने पार्टिसिपेट किया, that is ASEAN, ASEAN association of South East Asian nation. तो क्लियर हुआ, भारत दे रहा है वन मिलियन डॉलर फंड। आगे बढ़ते हैं, Next, Atal innovation mission. Atal innovation mission इसने रशिया के एक प्रोग्राम साइरस के साथ मिलके लॉन्च किया है Atal innovation mission series innovation programme 3.0। ये ऑलरेडी ऑनगोइंग है, दो हफ्ते का प्रोग्राम है, सात तारीख से लेके 21 नवंबर तक ये चल रहा है, ऑनगोइंग है, जिसके अंदर स्कूल चिल्ड्रंस के लिए, स्कूल चिल्ड्रंस के लिए यहाँ पे कुछ साइंटिफिक वे में उनको नॉलेज प्रोवाइड करवाने के लिए यहाँ पे ट्रेनिंग दी जाएगी, ठीक है, उनको स्किल्स प्रोवाइड की जाएंगी। तो इसी के चलते हुए 48 स्टूडेंट्स एंड 16 एजुकेट, uh, एजुकेटर्स और मेंटर्स को यहाँ पे चूज किया गया, जो यहाँ पे मोबाइल एप्लीकेशन के चलते हुए काफ़ी सारे एरियाज में बताएंगे कि कोविड नाइन, अ, बेसिकली कि किस तरह से साइंटिफिक या एप्लीकेशन या फिर साइंटिफिक टेक्नोलॉजी को किस तरह से बढ़ाया जा सकता है, किस तरह से उसको लेके स्कूल एजुकेशन को प्रमोट किया जा सकता है, स्कूल एजुकेशन को किस तरह से और अच्छे लेवल की तरफ हम लेके जा सकते हैं। तो उस चीज़ को प्रमोट करने के लिए अटल इनोवेशन मिशन ने रशिया के साथ ये मिलकर लॉन्च किया, रशिया के साथ। ये कौन सी कंट्री के साथ, ये आपको ध्यान में होना चाहिए, दैट इज इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट हमारे पास आता है भारत का पहला solar based integrated multi village water supply project. इसको लॉन्च किया गया अरुणाचल प्रदेश के अंदर, इसको लॉन्च किया गया अरुणाचल प्रदेश के अंदर। टोटल बनाने के लिए खर्चा जो आया है वो है 28.5 करोड़ रुपीस, साढ़े अट्ठाईस करोड़ रुपए यहाँ पे खर्चा आया है इसको बनाने के लिए, इसको बनाने के लिए, ठीक है। और ये लगभग सत्रह हजार चार सौ अस्सी, सेवनटीन थाउजेंड फोर एटी पीपल्स को ये पानी प्रोवाइड करेगा, ड्रिंकिंग वाटर प्रोवाइड करने के लिए काम करेगा। भारत का पहला solar based integrated multi village water supply project कहां पे लॉन्च किया गया? अरुणाचल प्रदेश के अंदर, अरुणाचल प्रदेश के अंदर। हरियाणा के जो मुख्यमंत्री हैं मनोहर लाल खट्टर, उन्होंने लॉन्च किया है project air care, project air care. अब देखिए दिल्ली एनसीआर रीजन में बढ़ता हुआ पोल्यूशन, अब गुरुग्राम भी वहीं पे आता है, तो गुरुग्राम, गुरुग्राम बेसिकली हरियाणा स्टेट का हिस्सा है। तो अपने स्टेट के इस प्लेस हरियाणा गुरुग्राम को बचाने के लिए हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर जी ने प्रोजेक्ट एयर केयर लॉन्च कर दिया, जिसके चलते हुए एयर को प्यूरिफाई किया जाएगा। तो इसके चलते हुए इन्होंने 65 wind augmentation air purifying units that is वायु यहाँ पे लगाए हैं, ठीक है। 8 से 10 लोकेशन में, मतलब डिफरेंट डिफरेंट लोकेशंस पे लगा दिया गया इनको गुरुग्राम के अंदर, ताकि ये एयर क्वालिटी इंडेक्स को मेजर करें और बताए कि कहाँ पे हवा अच्छी है। और ये जो वायु लगाया गया, इसको बनाया किसने बेसिकली? इसको बनाया आईआईटी बॉम्बे ने मिलके, किसके साथ? National environmental engineering research institute के साथ मिलके आईआईटी बॉम्बे ने इसको बनाया है। तो पीएम टू पॉइंट फाइव हो, that is, uh, particulate matter of two point five and या फिर two point, uh, P M two point ten हो, तो इन सभी पार्टिकल्स को यहाँ पे ये फिल्टर करता है।
क्लियर? तो यहाँ पे 60% तक पी एम टेन को रिड्यूस करने के लिए, 60% तक पी एम टेन को रिड्यूस करने के लिए और 30 टू 40% पी एम टू पॉइंट फाइव को रिड्यूस करने के लिए यहाँ पे इसको लगाया गया है। ये आपको यहाँ पे थोड़ा सा पी एम टेन आएगा यहाँ पे, this is P M ten, typing error है थोड़ा सा, पी एम टेन। नेक्स्ट, भारत के एस्ट्रोनॉमर्स ने, भारतीय एस्ट्रोनॉमर्स ने 2020 में नोबेल प्राइज जीतने वाली एंड्रिया गेज जी के साथ मिलके पार्टनरशिप साइन करी है कि ये बनाएंगे third thirty metre telescope project, thirty metre telescope project, ठीक है। तो थर्टी मीटर टेलीस्कोप प्रोजेक्ट जो बनाया जाएगा ये हवाई आइलैंड के अंदर माउनेकिया जगह है, वहाँ पे लगाया जाएगा। हवाई आइलैंड बेसिकली दिस इज आइलैंड, तो यहाँ पे इसको लगाया जाएगा। तो ये जो थर्टी मीटर टेलीस्कोप प्रोजेक्ट है ये काफ़ी सारी कंट्रीज मिलके इसको काम कर रही हैं, that is Canada, Japan, China, India, तो ये सब मिलके इसके लिए काम कर रहे हैं, ये सब मिलके इसके लिए काम कर रहे हैं। तो ये थर्टी मीटर टेलीस्कोप प्रोजेक्ट को लेकर भारतीय एस्ट्रोनॉमर्स यहाँ पे कंट्रीब्यूशन कर रहे हैं और इन्होंने Nobel laureate professor Andrea Ghez के साथ मिलकर ये पार्टनरशिप साइन करी है। देखिए 2020 में जो नोबेल प्राइज इन फिजिक्स है, नोबेल प्राइज इन फिजिक्स की बात करें तो ये तीन लोगों को मिला था, ये तीन लोगों को मिला था। तो ये तीन लोग कौन कौन से थे? Roger Penrose, Roger Penrose, Reinhard Genzel and Andrea Ghez. इन तीन लोगों को यहाँ पे दिया गया था ये 2020 का Nobel prize in physics, Nobel prize in physics, ठीक है। रॉजर पेनरोज को मिला था ब्लैक होल के लिए, for the discovery of black hole, and इन दोनों को मिला था that is super massive compact object in the centre of our galaxy, यहाँ पे इनको दिया गया था Reinhard Genzel and Andrea Ghez. यानी कि आधा प्राइज इनको अकेले को मिला और आधा प्राइज इन दोनों को शेयर करना है। अभी प्राइज दिया नहीं गया है, ये दिया जाता है 10 दिसंबर को, नोबेल प्राइज 10 दिसंबर को दिए जाते हैं, the death anniversary of, uh, Albert, uh, the death anniversary of, uh, Nobel, Alfred Nobel, Alfred Nobel की डेथ एनिवर्सरी पे ये दिए जाते हैं, ठीक है। अल्फ्रेड नोबेल की डेथ एनिवर्सरी होती है कब? 10 दिसंबर को, तब दिए जाते हैं ये। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, सेंट्रल गवर्नमेंट ने क्या किया, जो ओटीटी प्लेटफॉर्म्स होते हैं, जो ओटीटी प्लेटफॉर्म्स हमारे होते हैं, इनको क्या कर दिया, इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्ट्री के अंदर ले आए। पहले ये जो थे, पहले आते थे electronics and information technology ministry के अंदर, पहले ये आते थे ministry of electronics and information technology के अंदर। अब इनको सेंट्रल गवर्नमेंट ले आई है किसके अंदर, इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्ट्री के अंदर। अब सेंट्रल गवर्नमेंट इसको ले आई है, ठीक है, इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्ट्री के अंदर अब इसको हम लेके आए हैं। तो जितने भी हमारे ये ओटीटी प्लेटफॉर्म्स हैं, जितने भी हमारे ये ओटीटी प्लेटफॉर्म्स हैं, चाहे वो ऑनलाइन न्यूज़ चैनल्स हैं, ठीक है, या फिर ओवर द टॉप जो भी हमारे प्लेटफॉर्म्स हैं, ठीक है, ओटीटी होता है over the tops, over the top, ठीक है, जो भी फिल्म एंड टीवी सीरीज होती है इनको ऑनलाइन इंटरनेट के थ्रू चैनलाइज करवाना, दैट इज ओटीटी प्लेटफॉर्म्स। तो नेटफ्लिक्स हुआ, हॉटस्टार हुआ, अमेजन प्राइम, ठीक है, जी हो गया, हॉटस्टार डिज्नी, तो ये जितने भी एमएक्स प्लेयर जितने भी हैं ये सब पहले ministry of electronics and information technology की गाइडलाइंस के अंदर आते थे। ठीक है, सेंसर बोर्ड का कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं होता था इसके अंदर। तो अब इनको इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्ट्री के अंदर हम ले आए हैं, यहाँ पे अमेंडमेंट की गई है, दैट इज three hundred and fifty seventh amendment rules 2020 के चलते हुए, इसके रूल्स में अमेंडमेंट करते हुए ताकि सेंसर बोर्ड के रूल्स, कुछ रूल्स यहाँ पे इंप्लीमेंट किए जा सके, इसको इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्ट्री के अंदर लेके आया गया है। और इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्ट्री के हमारे जो मिनिस्टर हैं इनका नाम है श्री प्रका-, प्रकाश जावड़ेकर, प्रकाश जावड़ेकर। चलिए आगे बढ़ते हैं। चाइना, चाइना ने भेजा दुनिया का पहला सिक्स जी कम्युनिकेशन सैटेलाइट। देखिए चाइना ने लगभग तेरह सैटेलाइट भेजे हैं, तो इसी तेरह सैटेलाइट के चलते हुए चाइना ने दुनिया का पहला six G communication testing satellite भी भेज दिया है। देखिए भारत में अभी तक फाइव जी भी अच्छे वे में इंप्लीमेंटेशन में नहीं आया है, और चाइना ने सिक्स जी को टेस्ट फायर करने के लिए, सिक्स जनरेशन को टेस्ट फायर करने के लिए सैटेलाइट भेज दिया, सैटेलाइट भेज दिया। तो चाइना सिक्स जी के तर-, तरफ बढ़ रहा है और हम यहाँ पे अभी फाइव जी लॉन्च कर रहे हैं, फाइव जी की तरफ बढ़ रहे हैं। तो चाइना ने इसको लॉन्च किया है, कहाँ से लॉन्च किया है? ताइयुआन सैटेलाइट लॉन्च सेंटर से इसने इसको लॉन्च किया। और चाइना ऐसा लॉन्च करने वाला दुनिया का पहला, दुनिया का पहला ऐसा देश बना जिसने six G communication satellite launch करी है। क्लियर? तो बच्चों ये था हमारा the current GK, current affairs of second week of November 2020। Class के अंदर अगर आपको कोई भी डाउट आता है you can write in the comment section, आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो। क्लास की पीडीएफ आपको प्रोवाइड करवा दी जाएगी, नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक में आप चेक कर सकते हो। तो it's all for today, thank you so much, have a nice day, stay safe, stay home.